Hi Friends, मैं हूं सौरभ पाठक। दोस्तों, आज मैं आपको ब्रीफ करूंगा KFT के बारे में, लेकिन उससे पहले जान लीजिए किडनी क्या होती है। किडनी को गुर्दा भी कहते हैं। दरअसल किडनी एक आंतरिक अंग है जो रक्त को साफ करके विषैले पदार्थ को मूत्र के द्वारा हमारे शरीर से बाहर करने में मदद करती है। KFT क्या है? KFT का फुल फॉर्म है किडनी फंक्शन टेस्ट। इसके अंतर्गत बहुत से टेस्ट होते हैं, जैसे blood urea nitrogen, creatinine, sodium, calcium, uric acid. इस टेस्ट से क्या जानकारी मिलती है? KFT से यह जानकारी मिलती है कि किडनी की सेहत क्या है, किडनी के कार्य करने की क्षमता क्या है, वह किस तरह से कितने अच्छे तरीके से काम कर रही है। KFT कब किया जाता है? KFT तब किया जाता है जब डॉक्टर को लगे कि पेशेंट को किडनी से संबंधित बीमारी होने की संभावना हो सकती है, या शरीर में सूजन हो, या आंखों के पास सूजन हो, या पेशेंट को पेशाब बहुत ज़्यादा हो रहा हो, या पेशाब बहुत कम हो रहा हो, या पेशाब बिल्कुल ना हो रहा हो। इसके अलावा KFT यानी किडनी फंक्शन टेस्ट किसी भी बड़ी शल्य चिकित्सा यानी सर्जरी के पूर्व भी किया जा सकता है। सो फ्रेंड्स, ये मैंने ब्रीफ किया है किडनी फंक्शन टेस्ट के बारे में। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि यह महत्वपूर्ण जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और आप सभी से अंततः एक और अनुरोध है कि प्लीज़ मेरे चैनल हेल्थ सीरीज़ को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.